नमस्कार दोस्तों, आप लोग कैसे हैं? आशा करते हैं कि आप लोग भी अच्छे होंगे। इस वीडियो में बात करने वाले हैं रेलवे जीडीसी भर्ती 2023 के रिगार्डिंग। दोस्तों, आप लोग के मालूम होगा कि जीडीसी वैकेंसी 2023 में जो निकाली गई थी सेंट्रलाइज तरीके से निकाला गया था और एग्जाम सेंट्रलाइज तरीके से कराने का प्रयास भी किया गया, लेकिन मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे असफल रही थी। लेकिन दोस्तों, अभी अभी मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे के द्वारा ही एक बहुत ही बड़ी अपडेट जारी किया गया है, जो कि इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। लेकिन दोस्तों, मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे के द्वारा एक बहुत ही बड़ी अपडेट जारी किया गया है, जिसमें सभी जोनों में एग्जाम जल्द होने की बात कही गई है। तो दोस्तों, इस वीडियो में आप लोग को संपूर्ण जानकारी बताने वाला हूं कि आखिरकार सभी जोनों में एग्जाम कब तक कंडक्ट कराया जा सकता है। इससे पहले अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें फ्यूचर में लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले प्राप्त करने के लिए। दोस्तों, आप लोग के मालूम होगा कि मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे के द्वारा जो जीडीसी का वैकेंसी सेंट्रलाइज निकाला गया था, एग्जाम भी कंडक्ट कराया गया था। 15 दिसंबर के जो पेपर हुए थे फाइनली लीक होने के कारण कैंसिल भी हो पाया। मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे 2 लाख अभ्यर्थियों को भी एग्जाम सही से कंडक्ट नहीं करा पाई। फाइनली उन्होंने घोषणा किया कि अब जो वैकेंसी है सेंट्रलाइज तरीके से नहीं होगा, सभी जोन अपने स्तर पर एग्जाम कंडक्ट करा सकते हैं। लेकिन दोस्तों, सभी जोन मनामानी कर रहे थे, इसके रिगार्डिंग कोई भी अपडेट जारी नहीं कर रहे थे। हालांकि कुछ जोनों के द्वारा अपडेट जारी किए गए थे, लेकिन मैक्सिमम जोन यहाँ पे कोई अपडेट नहीं दिए थे। तो दोस्तों, अभी अभी मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे के द्वारा एक ऑर्डर जारी किया गया है, जिसमें सभी जोनों को जल्द से जल्द एग्जाम कराने की बात कही गई है। दोस्तों, ये रहा लेटर, यहाँ पे देख पा रहे भारत सरकार यानी government of India ministry of railway railway board के द्वारा ये लेटर जारी किया गया है, जो कि 3/4/2024 के डेट में ही जारी किया गया था। दोस्तों, ये जो लेटर है जनरल सेक्रेटरी AIRF को लिखा गया है। यहाँ पे पूरा एड्रेस भी मेंशन किया गया है। यहाँ पे मेंशन किया गया सब्जेक्ट में देख सकते हैं, timely hold of GDC LDC open to all PNM item number यहाँ पे पूरा मेंशन किया गया है और रेफरेंस में यहाँ पे बोर्ड का लेटर नंबर देख सकते हैं। तो दोस्तों, यहाँ पे जो जनरल सेक्रेटरी थे AIRF के, GDC LDC exam को टाइमली कंडक्ट कराने की मांग किए थे, उसी के रिगार्डिंग यहाँ पे मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे के द्वारा यहाँ पे ऑर्डर पारित हुआ है। यहाँ पे देख सकते हैं, dear sir, undersigned is directed to refer to minutes of the meeting held on 11 and 12 April 2023, wherein it was mentioned that federation demand that letter may be issued zonal railway on GDC regarding clarification of GDC federation asked the submit of suggestion। तो दोस्तों, यहाँ पे AIRF के द्वारा जो 11 और 12 अप्रैल 2023 को मीटिंग किया गया था, जिसमें मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे से जीडीसी एग्जाम के रिगार्डिंग क्लैरिफिकेशन मांगे थे और कुछ ARF के द्वारा सजेशन दिया गया था कि टाइमली यहाँ पे एग्जाम कंडक्ट करवाया जाए। उसी के दोस्तों यहाँ पे मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे ने एग्जाम करके यहाँ पे घोषणा कर दिया है। यहाँ पे देख सकते हैं आगे मेंशन क्या है, in this connection it is stated that matter has been examined and the instruction have been reiterated the railway should ensure making use of the scheme of GDC to fill up the direct recruitment quota vacancy timely and for the zonal railway should plan the GDC intake at the time of placing indent for direct recruitment vacancy.
तो दोस्तों, मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे ने AIRF की बातों को मान लिया है। यहाँ पे देख सकते हैं, मैटर को एग्जामिन करने के बाद में जो इंस्ट्रक्शन दिए गए थे AIRF के, उनको GDC एग्जाम में यूज करने की बात कहा है। हालांकि दोस्तों, मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे यहाँ पे तो ऑर्डर जारी कर देता है, लेकिन कोई भी RRC मानने के लिए तैयार नहीं है। जैसा कि आप लोग के मालूम होगा कि मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे ने घोषणा किया था कि जो सेंट्रलाइज वैकेंसी निकाला गया है उसको कैंसिल किया जाता है, सभी जोन अपने लेवल पर एग्जाम कंडक्ट करा सकते हैं, लेकिन मैक्सिमम जोन इस पर कोई नोटिस जारी नहीं किया है। अभी अभी सिकंदराबाद ने ये घोषणा किया है कि Rrc GDC का एग्जामिनेशन 1 जून से स्टार्ट होने वाला है। उसके बाद में यहाँ पे मैक्सिमम जोन से कोई भी अपडेट जारी नहीं किए गए हैं। तो मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे के ऑर्डर को कहाँ RRC मान रही है? कोई RRC यहाँ पे फॉर्म को रीअप्लाई करा रहे हैं, जो अभ्यर्थी छूट गए हैं किसी कारणवश उनको भी अप्लाई करने का मौका दे रहे हैं, और कोई RRC इसके रिगार्डिंग कोई भी नोटिस जारी नहीं कर रहा है। कोई RRC यहाँ पे वैकेंसी को इंक्रीज कर रहे हैं, कोई RRC इसके रिगार्डिंग अभी तक भी कोई नोटिस जारी नहीं किया है। जैसे RRC नॉर्दर्न रेलवे की ही बात करें तो इसके रिगार्डिंग अभी तक कोई अपडेट जारी नहीं किया गया है कि फॉर्म रिप्लाई होगा, जो अभ्यर्थी छूट गए हैं वो अप्लाई कर पाएंगे कि नहीं, एग्जाम कब होगा। तो दोस्तों, मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे तो यहाँ पे ऑर्डर जारी कर देता है, लेकिन यहाँ पे फॉलो कहाँ किया जा रहा है? एक एक वैकेंसी को यहाँ पे पाँच पाँच साल तक लटका जाते हैं। पहले जो एग्जाम कंडक्ट कराए जाते थे GDC के जोनल रेलवे पर, तो पाँच पाँच साल छः छः साल लगा देते थे। वही हाल फिर भी होने वाला है। यहाँ पे तो मेंशन कर दिया गया कि अब एग्जाम आपको टाइमली कंडक्ट कराया जाएगा, तो यहाँ पे कहाँ तक रूल को फॉलो किया जाएगा वो तो आगे देखने को मिलेगा ही। मेरे को तो ये नहीं लगता कि जो मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे ने अभी बोली है कि अब एग्जाम टाइमली कंडक्ट कराया जाएगा, टाइम से कंडक्ट हो पाएगा। तो दोस्तों, हालांकि एक RRC जोन ने अपडेट जारी किया है कि एग्जाम 1 जून से कंडक्ट होने वाला है। अगर मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे के ऑर्डर मानती है तो अभी टाइम है। तो दोस्तों, आप लोग तैयार रहें। हो सकता है कि अदर RRC जोन भी जून में एग्जाम कंडक्ट कराए, क्योंकि RRC सिकंदराबाद ने नोटिस जारी कर दिया है। तो दोस्तों, जो भी अभ्यर्थी Rrc GDC के फॉर्म अप्लाई किए हैं, तैयारी में जुटे रहें, क्योंकि RRC सिकंदराबाद ने यहाँ पे एग्जाम डेट घोषित किया है और यहाँ पे मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे ने ये भी घोषणा किया है कि टाइमली एग्जाम कंडक्ट कराया जाएगा। तो हो सकता है कि जून महीने में अदर जोन का भी एग्जाम कंडक्ट कराया जाए, क्योंकि अभी टाइम है। GDC का एग्जाम के लिए 5 से 10 दिन पहले भी नोटिस जारी किया जाता है कि आपका एग्जाम इस डेट में कंडक्ट हो रहा है। तो दोस्तों, यहाँ पे एक जोन अपडेट जारी किया है कि जून में एग्जाम होगा, तो अदर जोन में भी एग्जाम होने की मैक्सिमम पॉसिबिलिटी है। इसलिए आप लोग तैयारी में जुटे रहें, जब भी एग्जाम होगा तो इसके लिए आप तैयार रहें।